जय श्री कृष्णा, हमारे चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। वीकेंड पर जब घर पर सब हो, तब शाम को कुछ चटपटा और टेस्टी खाने का मन करता है। तो आज हम केवल 15 मिनट में बना सके वैसा आलू का नया नाश्ता पोटैटो बाइट्स बनाना सीखेंगे। तो वीडियो को स्किप किए बिना एंड तक अवश्य देखें। रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। चार से पाँच लोगों को सर्व कर सके उतने पोटैटो बाइट्स बनाने के लिए मैंने छः नंग मीडियम साइज़ के यानी कि वज़न के मुताबिक 300 ग्राम आलू को आवश्यकता के अनुसार पानी और चुटकी भर नमक ऐड करके प्रेशर कुकर में तीन सीटी हो तब तक उबाल लिया था। आलू रूम टेम्परेचर पर ठंडे हो जाए, फिर उसे छील लिया है। अब इस तरह के छोटे छेद वाले ग्रेटर की मदद से हम आलू को कद्दूकस करेंगे। अगर आप जैन हो और आलू ना खाते हो तो आप कच्चे केले को प्रेशर कुक करके भी ये नाश्ता बना सकते हैं। इस तरह से सभी आलू को कद्दूकस करने के बाद हम उसे एक बोल में निकालेंगे। कद्दूकस किए हुए आलू में हम टू थर्ड कप चावल का आटा ऐड करेंगे। चावल के आटे की जगह आप कॉर्नफ्लावर का भी उपयोग कर सकते हैं। और व्रत के लिए बना रहे हो तो अरारोट भी ऐड कर सकते हैं। मसाले में आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, पाव चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच या स्वादानुसार अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट और स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे। नाश्ते को बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनाने के लिए उसमें दो चम्मच तेल का मोयन ऐड करेंगे और लास्ट में एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करके सभी इंग्रेडिएंट्स को हम चम्मच की मदद से अच्छे से मिला लेंगे। जब भी आप आलू को उबाल कर कटलेट, आलू टिक्की या वड़े बना रहे हो, तब पानी ऐड करने में खास सावधानी रखें। अगर आप उबालते वक्त पानी ज़्यादा ऐड करोगे तो आलू ज़रूरत से ज़्यादा गल जाएँगे और उससे में आपको बाइंडिंग के लिए चावल का आटा या कॉर्नफ्लोर अधिक ऐड करना पड़ेगा। इसलिए जितनी आवश्यकता हो उतने पानी से ही उसे प्रेशर कुक करें। अब हाथ की मदद से हम उसे अच्छे से मिक्स करेंगे और जैसे पराठे का आटा लगाते हैं, बिल्कुल वैसा ही मीडियम सॉफ्ट आटा लगाएँगे। आलू के मॉइस्चर के कारण आटा अच्छे से गूंद जाएगा, उसमें पानी बिल्कुल भी ऐड ना करें। इस तरह से आटे को गूंदने के बाद उसके ऊपर एक चम्मच तेल ऐड करके उसे थोड़ा मसलेंगे। ये आटे को बिल्कुल रेस्ट देने की आवश्यकता नहीं है। अब ऑडी इको बैग पेपर को चॉपिंग बोर्ड के ऊपर बिछाकर हमने जो आटा गूंद कर रखा था उसे हल्के हाथों से मसल कर थोड़ा स्मूथ करेंगे ताकि उसके ऊपर बिल्कुल भी क्रैक ना रहे। अगर आपके पास पेपर ना हो तो आप किसी भी चकले के ऊपर भी उसे स्मूथ कर सकते हैं। अब चाकू की मदद से उसके दो हिस्से करके एक हिस्से को हम इस तरह से मुठिया की तरह रोल करेंगे और चाकू के ऊपर थोड़ा तेल लगाकर उसकी छोटी साइज़ की लोई बनाएँगे। आपको जितनी साइज़ का नाश्ता बनाना हो, उसके मुताबिक आप लोई तैयार कर सकते हैं।
अब हाथ की मदद से प्रेस करके फॉक की मदद से हम उसके ऊपर थोड़ी डिज़ाइन बनाएँगे। आप अपनी मनपसंद डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। इस तरीके से बारी बारी सभी पोटैटो बाइट्स हम बनाकर उसे एक प्लेट में रखते जाएँगे। इस मेज़रमेंट के मुताबिक हम 40 से 45 जितने पोटैटो बाइट्स तैयार कर सकते हैं। अब उसे तलने के लिए कढ़ाई में आवश्यकता के अनुसार तेल लेकर उसे गर्म करने के लिए रखा है। तेल अच्छे से गर्म हो जाए, फिर कढ़ाई में समा सके उतने पोटैटो बाइट्स हम उसमें डीप फ्राई करेंगे। और वो दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो जाए, तब तक हमें उसे तलना है। दो मिनट तक हमें गैस की फ्लेम हाई रखनी है। उसके बाद मीडियम फ्लेम पर के उसे जारा की मदद से थोड़ी थोड़ी देर बाद पलटते रहना है। वो अंदर से बिल्कुल कच्चे ना रहे, उस बात का खास ध्यान रखें। अगर आप उसे लो फ्लेम पर फ्राई करोगे तो वो ऑयली बनेंगे। एक बार पोटैटो बाइट्स को तलने में तीन से चार मिनट का समय लगता है। वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए, फिर उसे एक स्ट्रेनर में निकाल कर एक प्लेट में रखेंगे और सर्व करेंगे। आप इसे किसी भी प्रकार की चटनी या चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप ये गरम नाश्ते की रेसिपी घर पर ज़रूर ट्राई करें और वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसी इजी और क्विक रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video.